तो हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बंगाली और मैजिक सीसी के बीच खेले जाने वाले दोस्तों आज के ECS Spain T ten match के बारे में, जो कि दोस्तों आज के दिन का पहला मैच रहेगा। और इस वीडियो में दोस्तों आप लोग को मैं सभी प्लेयर्स के बारे में बताऊँगा कि ऐसे कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जिनको आपको अपनी टीम में लेना है और ऐसे कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जिन्हें दोस्तों आपको अपनी टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन करना है और अच्छा खासा अमाउंट विन करना है। तो सभी चीज़ें आपको वीडियो में मिलेंगी और वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा खासा अमाउंट विन करना चाहते हो तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना। और अभी तक दोस्तों टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो भाइयों देरी किस बात की, आप लोग टेलीग्राम को तो ज्वाइन करो यार। टेलीग्राम में आपको सभी अपडेट मिलेंगे, टॉस एंड लाइनअप के अपडेट तो आपको मिल ही जाते हैं। प्लस दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है। जी एल पी दे देता हूँ, कैप्टन वाइस कैप्टन बेस्ट जो रहता है मैं आपको सजेस्ट कर देता हूँ। प्लस दोस्तों आपको यहाँ पे मैं इंपॉर्टेंट और बेस्ट टीम यहाँ पे दे देता हूँ, ठीक है। तो सभी चीज़ें हैं, सिर्फ आपको टेलीग्राम पर मिलेंगी, सारी इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पर मिलेंगी, तो आप लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करिएगा। टेलीग्राम का लिंक दोस्तों एक तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह दे दिया हूँ, ठीक है, वहीं से आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करें मैच के बारे में और प्लेयर्स के बारे में। तो दोस्तों ये मैच नंबर इकसठवां खेला जाएगा इस स्पेन टी टेन का, बी एन और एम जी सी के बीच में मैच खेला जाएगा। एक बज के पंद्रह मिनट में मैच स्टार्ट होगा दोस्तों, जैसा इनका शेड्यूल है। और सेम वेन्यू पे मैच रहेगा, बैलेंस सरफेस रहेगा। लास्ट सिक्सटी मैच खेले गए हैं दोस्तों इस वेन्यू पे, पच्चीस मैच बैटिंग फर्स्ट, पैंतीस मैच बैटिंग सेकंड वाली टीम ने यहाँ पे विन किया है दोस्तों। बात करें यहाँ पे एवरेज स्कोर की तो आपको सौ से एक सौ तीस के बीच में देखने को मिलेगा। बात करें दोस्तों बंगाली के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में तो टीम बंगाली ने दोस्तों अपना पाँच मैच खेला है लास्ट, और उन पाँच मैचेस में से दो मैच विन की है दोस्तों और तीन मैच हारी है, ठीक है। तो इनकी टीम वैसे उतना ज़्यादा ख़राब टीम नहीं है कि दोस्तों गंदा परफॉर्मेंस दे। बाकी दोस्तों आ, इनकी टीम में भी कुछ कमियां हैं, बाकी यहाँ के प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं, आपको मैं बताऊंगा लाइनअप के थ्रू, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इनका प्लेइंग इलेवन फारूक अहमद हैं दोस्तों और अब्दुल्ला अल ममून है, ये दोनों आपको मोस्ट प्रोबेबली ओपन करते हुए दिखेंगे। फारूक अहमद दोस्तों लास्ट के मैचेस से देख सकते हो बॉलिंग भी कर रहा है, यहाँ एक ओवर किया विकेट लेस, यहाँ पे दो ओवर डाला दोस्तों, चार विकेट लेकर गया, प्लस उनचास रन की, यहाँ पे सैंतीस रन। तो एक बेहतरीन ऑलराउंडर है, मैं स्टार्टिंग से ही इनके बारे में बोल रहा हूँ कि खेलेगा तो लेकर के चलो, वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, कैप्टनसी भी दे सकते हो जीएल के अंदर, ठीक है। अब्दुल्ला अल ममून है, ये भी दोस्तों बेहतरीन प्लेयर, कंटिन्यू आपको दो ओवर की बॉलिंग दे रहा है, प्लस दोस्तों टॉप ऑर्डर पे बैटिंग, तो इसको भी लेकर के चलना ही चलना है आपके टीम में, ठीक है। तो ये दो प्लेयर ओपनर जो हैं इंपॉर्टेंट रहेंगे। जाहिद हसन है, ये भी दोस्तों बेहतरीन बैटिंग कर लेता है, प्लस ये बॉलिंग भी कर लेता है। हालांकि इस सीरीज़ में दोस्तों लास्ट मैच में ही बॉलिंग किया है, लेकिन ना उससे पहले इसने रन्स किया अट्ठाईस पंद्रह रन्स, तो बिल्कुल आप इसको उस पर्पज़ से लेकर के चल सकते हो, बैटिंग कर सकता है ये अगर बैटिंग आ जाएगा आ जाएगा तो इसका, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको देखेंगे अब्दुल सामद, प्लेयर काफ़ी शानदार है, दो ओवर की प्रॉपर बॉलिंग कर रहा है हर मैच में, विकेट्स भी इसको मिल रहे हैं। देखो यहाँ पे एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, और एक मैच में ये वाले में फ्लॉप हुआ था, बाकी सभी मैचेस में इसने पॉइंट दिया है, या तो फिर बैटिंग से या फिर बॉलिंग से। तो बिल्कुल इसको ट्राई करके चलो, अच्छा ऑप्शन है आपकी टीम के लिए, बिल्कुल आप अपनी टीम में रख के चल सकते हो। महमू महमू महदी उल महमूद हैं, टीम के कैप्टन हैं और दोस्तों उतना ज़्यादा चांस खुद को नहीं देते ये। और स्टार्टिंग के मैच में देखो यहाँ पे थोड़ा सा इनका बैटिंग ना डाउन रहा था, इसीलिए दोस्तों फिर उनके बाद इनको बैटिंग से थोड़ा कम ही चांस दिया जाता है, वरना फिर ओपनिंग कर रहे थे ये। तो अभी के लिए दोस्तों मैं इनको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, बाकी आप चाहो तो लेकर के चल सकते हो, कभी भी बॉलिंग कर सकते हैं और कभी भी किसी भी नंबर पे बैटिंग करने आ सकते हैं। अहमदुल्ला है, ये दोस्तों अच्छा प्लेयर है, बैटिंग भी कर लेगा, प्लस दोस्तों बॉलिंग भी इसका ठीक ठाक है। लास्ट मैच में हालांकि not ball रहा था, लेकिन उससे पहले एक विकेट यहाँ चार विकेट भी लेकर के गया है दोस्तों। तो प्लेयर तो शानदार है ही, ट्राई करना रहेगा तो बिल्कुल टीम में लेकर के चल सकते हो। उसके बाद दोस्तों सैदुर रहमान आपको दिखेंगे, ये दोस्तों दो ओवर की बॉलिंग फिक्स करता हुआ दिखेगा। यहाँ एक विकेट, यहाँ विकेट लेस, यहाँ दो विकेट, यहाँ पे दस रन, ठीक है। हर मैच में इसको भी विकेट नहीं मिल रहा है क्योंकि दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग करता है, स्टार्टिंग के ओवर्स में दोस्तों पावर प्ले रहता है तो बैट्समैन भी ठीक ठाक खेल ही लेता है, तो यही इसके साथ दिक्कत रहता है। हर मैच में विकेट नहीं लेगा, लेकिन किसी न किसी मैच में ये विकेट जरूर लेता है, ठीक है। अगर दिन में दो तीन मैच खेल रहा है तो दोस्तों एक आध दो, दो मैच में अपना विकेट लेकर के ही जाता है ये प्लेयर। उसके बाद आपको देखें तुली मोतलब बहुत नीचे बैटिंग करने आ रहा है, इसलिए मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ इसको। काफ़ी अरफन है, इनको भी ड्रॉप करके चलूँगा, लेकिन जीएल का पिक रहेगा दोस्तों, कभी-कभी ये बॉलिंग करने आ जाता है। देखिए यहाँ पे एक विकेट लिया, एक ओवर डाल के, तो जीएल में ट्राई करना है तो कर सकते हो। उदैदुर रहमान है, देख लेना, ये भी दोस्तों कभी भी बॉलिंग कर सकता है। देखो यहाँ पे दो विकेट दो ओवर डाल के, उसके बाद उतना अच्छा खासा चांस नहीं मिला इसको, ठीक है। तो जीएल पिक रहेंगे ये, अगर जीएल में चाहो तो ले सकते हो। शाहिदुल आलम है, ड्रॉप करके चलूँगा दोस्तों इनको, ठीक है। अभी से दोस्तों यहाँ से जो आपकी टीम में होने चाहिए ना वो है, देखो फारूक अहमद लेकर के चलो, अब्दुल्ला अल ममून है लेकर के चलना ही है, अब्दुल सामद है, तो ये तीन प्लेयर्स तो लेकर के चलो। बाकी यहाँ से दोस्तों आप सैदुर रहमान को ले सकते हो, मेहदी अल महमूद हैं और अब्दुल्ला अहमद उल्ला हैं, ये तीन प्लेयर इन पे देख लेना, अपने हिसाब से लेना रहेगा तो ले सकते हो। और एक प्लेयर दोस्तों जाहिद हसन, तो ये प्लेयर भी रहेंगे, लेकिन दोस्तों इनको रोटेट करके लेना। बाकी तीन प्लेयर बताया हूँ ना, उनको तो फिक्स लेकर के चलना ही चलना है, ठीक है। बाकी दोस्तों इनके बेंच के सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड देख लो, इनके बेंच में भी अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, इनमें से कोई भी खेलता है ना तो दोस्तों बेंच से अगर कोई भी प्लेयर खेलेगा ना तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। यहाँ पे स्टार्टिंग कवर अब्दुल्ला अल ममून है और सैदुर रहमान है दोस्तों, स्टार्टिंग कवर में बॉलिंग करते दिखते हैं। डेथ ओवर्स में दोस्तों अब्दुल्ला अल ममून और अब्दुल सामद आपको मोस्ट प्रॉब्ली डेथ में बॉलिंग करते दिखेंगे। आगे बात करें दोस्तों टीम मैजिक सीसी के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में MGC के, तो दोस्तों अभी तक इनकी टीम बारह मैच खेली है दोस्तों और बारह मैच खेल करके नौ मैच विन की है और दो मैच सिर्फ हारी है। तो इनकी टीम भी काफ़ी अच्छी है और अच्छे परफॉर्मेंस करते हैं इनके प्लेयर्स, ठीक है। बिलाल हसन और वकास अनवर ने लास्ट मैच में ओपन किया था। वकास अनवर ओपनिंग नहीं करता दोस्तों, ठीक है ना, मैं आपको बता दूं, लेकिन लास्ट मैच में इसने ओपनिंग किया था तो मैं अने एज टीस लिख दिया है जैसा ओपनिंग प्लेयर था, लेकिन ये ओपनिंग नहीं करता वकास अनवर। कभी मान लो कि गलती से एक्सपेरिमेंट हो या फिर बैटिंग करने का मन करे किसी प्लेयर को तो इन लोग ओपनिंग पे भेज देते हैं इसको। बिलाल हसन लेकिन मोस्ट प्रोबेबली सभी मैचेस में ओपनिंग करता है, ठीक है। और इसका परफॉर्मेंस आप देख सकते हो यहाँ पे सभी मैचेस में दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों से काफ़ी शानदार है। लेकर के चलेंगे, कैप्टनसी भी करके चलेंगे टीम में, वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो आप लोग, देना चाहो तो कैप्टन किसी और को दोगे तो, लेकिन प्लेयर काफ़ी शानदार है, बिलाल हसन टीम में रहेगा। वकास अनवर भी बेहतरीन प्लेयर है दोस्तों, इसको भी अपन टीम में लेकर के चलेंगे। वकास अनवर एक अच्छा प्लेयर है जो कि बॉलिंग से भी पॉइंट्स देगा, प्लस दोस्तों इसकी बैटिंग आ गई ना तो बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेता है, तो बिल्कुल आप इसको सजेस्ट कर रहा हूँ मैं आपको अपनी टीम के लिए लेकर के चलिएगा। शकील अहमद है दोस्तों, लास्ट के मैचेस से विकेट कीपिंग कर रहे हैं, ठीक है। विकेट कीपिंग से आपको पॉइंट्स देंगे, रन आउट, कैचिंग, स्टंपिंग के, प्लस दोस्तों थोड़ा बहुत रन्स कर दिए दस पंद्रह तो फिर आपके लिए पॉइंट्स दे करके ही जाएंगे पूरा पूरा, तो इनको लेकर के चलिएगा, इंपॉर्टेंट रहेंगे। जैन ईशान है दोस्तों, इनका भी परफॉर्मेंस इस सीरीज़ में देख सकते हो काफ़ी शानदार है। बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से, बॉलिंग से नहीं तो बैटिंग से, ठीक है ना, किसी न किसी से आपको पॉइंट्स दे करके जाएंगे ही जाएंगे। देखो यहाँ पे दोस्तों बैटिंग से यहाँ पे हालांकि फ्लॉप रहेगा, लेकिन उससे पहले बत्तीस प्लस दो विकेट, यहाँ पे चौदह प्लस तीन विकेट, यहाँ पे एक एक विकेट लेकर के गए हैं, तो बिल्कुल इनको लेकर के चलो। वाइस कैप्टनसी देना रहेगा तो बिल्कुल आंख बंद करके वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। फहाद हसन है, बैटिंग थोड़ा सा डाउन रहता है, कभी-कभी ऊपर में बैटिंग करने आ जाते हैं और किसी मैच में पॉइंट्स देते हैं, किसी मैच में नहीं देते, तो इनका ये रोल रहता है दोस्तों, हर मैच में पॉइंट्स नहीं देते, लेकिन कुछ कुछ मैचेस में दोस्तों पॉइंट्स दे करके चले जाते हैं, हिटिंग करके चले जाते हैं और शानदार हिटर प्लेयर हैं दोस्तों, ठीक है। हर मैच हर बॉल को ग्राउंड के बाहर मारने का दमखम रखता है अगर ये अच्छा खेला तो। तो फहाद हसन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर लगता है मुझे, ट्राई कर सकते हो। अली असद है, इसको एक से दो ओवर की बॉलिंग कभी-कभी मिलता है, लेकिन दोस्तों ये उसमें भी एक एक विकेट लेकर के जा सकता है, ठीक है। इसको मौका मिला है और इसने विकेट भी लिया है। जीएल के अंदर ज़्यादा मैं इनको फोकस करूंगा, स्मॉल लीग में ड्रॉप करके चल सकता हूं दोस्तों, ठीक है। असद ईशान है, इस प्लेयर का दोस्तों मुझे समझ में नहीं आता, किसी मैच में दोस्तों अच्छा खेलता है, किसी में ख़राब खेलता है, किसी में अच्छी बैटिंग करेगा, किसी में ख़राब बैटिंग करेगा और बॉलिंग भी हर मैच में नहीं करता। इसको मैं जब जब रखता हूँ ना तब तब ये पॉइंट नहीं देता, और जब नहीं रखता ना तो साला ज़्यादा ही पॉइंट दे देता है, ठीक है। इसी की वजह से मेरा लगभग लॉस होता है एट्टी परसेंट इन, इनके मैचेस में, ठीक है। बाकी ये प्लेयर अच्छा है यार, लेकर के चल सकते हो, टीम का कैप्टन है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। फैज़ानुल्लाह, इसको भी दोस्तों देखो कभी-कभी ऐसा आता है कि दो दो विकेट पाँच पाँच विकेट इसको मिल जाते हैं और कभी-कभी इसको एक भी विकेट नहीं मिलता, तो ऐसा प्लेयर है ये। सजेस्ट नहीं करूँगा, ड्रॉप करके चलूँगा इस प्लेयर को। दिलीप बाबा हैं, विकेट कीपिंग कभी-कभी करते हैं और विकेट कीपिंग ना कराएं तो ऐसा बॉलिंग करते हुए दिखेंगे आपको, ठीक है। कुछ कुछ मैचेस में दोस्तों इन्होंने बॉलिंग किया, उसमें विकेट कीपिंग नहीं किया है और कभी-कभी ये विकेट कीपिंग करते हैं। तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा कौन विकेट कीपिंग कर रहा है, कौन विकेट कीपिंग नहीं कर रहा है। वहाँ पे दोस्तों मैं लाइनअप दूंगा ना, उसमें सभी चीज़ें आपको मिलेंगी, ठीक है।
और तो देख लेना, अगर बॉलिंग करेगा ना, बॉलिंग पर्पज़ से अगर खेलता है तो इसको लेकर के चलना पड़ेगा जीएल वगैरह में। स्मॉल लीग में तो दोस्तों रिकमेंड नहीं करूँगा। हसन जमन ड्रॉप करूँगा दोस्तों, यहाँ से सैफुल्ला ड्रॉप करूँगा। इंपॉर्टेंट प्लेयर जो मेरी टीम में यहाँ से रहने वाले हैं ना, उनमें है देखो आ, बिलाल हसन है, वकास अनवर है, शकील अहमद हैं, इनको लेकर के चलूँगा। जैन ईशान है, फ़ाहद हसन है, इनको लेकर के चलूँगा। और यहाँ से दोस्तों देखूँगा मैं अपने हिसाब से अली असद, असद ईशान, इन दोनों में से देखूँगा किसी प्लेयर को अगर लेना रहेगा तो बिल्कुल अपनी टीम में ट्राई करूँगा। बाकी दोस्तों इनके बेंच के सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड आप देखो, रंजोत सिंह बेहतरीन प्लेयर दोस्तों खेलेंगे तो ठीक है, मोहम्मद कामरान भी अच्छे प्लेयर हैं, रंजोत सिंह बेहतरीन तो नहीं है लेकिन दोस्तों पॉइंट दे करके जाता है तो आप ट्राई कर सकते हो अगर खेलेगा तो। तो सभी प्लेयर जो बेंच में है दोस्तों इनके रिकॉर्ड आप देख सकते हो। बात करता हूँ मैं सीधे स्टार्टिंग के ओवर्स की, तो इस वकास अनवर हैं और जैन ईशान है दोस्तों। डेथ ओवर्स में बिलाल हसन है, जैन ईशान है, अली असद हैं, आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए मोस्ट प्रोबेबली दिखेंगे। तो दोस्तों ये तो हो गया ओवरऑल प्लेयर के स्टेट्स के बारे में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एक डेमो टीम का। तो देखो यहाँ पे ना फ़ाहद हसन आपको दिखेंगे, डी बाबा दिखेंगे। तो मुझे फ़ाहद हसन ना मोस्ट प्रोबेबली ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, तो फ़ाहद हसन को टीम में लेकर के चलूँगा। आप डी बाबा को भी ले सकते हो, अगर फ़ाहद हसन नीचे बैटिंग करने आए ना और तो इनके बैटिंग आने के चांसेस कम हो जाएंगे, तब डी बाबा बॉलिंग भी कर सकता है, ठीक है ना, अगर विकेट कीपिंग ना किया तो। लेकिन विकेट कीपिंग करेगा तो दोस्तों वहाँ से भी पॉइंट्स दे सकता है, ठीक है। मो मोतलब है दोस्तों, इनका भी कोई फिक्स नहीं रहता बैटिंग बॉलिंग, ठीक है, मिलेगा नहीं मिलेगा तो इसलिए मैं नहीं लिया हूँ। बाकी नीचे एक प्लेयर इंपॉर्टेंट नहीं है। बैटिंग सेक्शन में आए शकील अहमद हैं, इनको लेकर के चलेंगे। बाकी प्लेयर्स दोस्तों अली असद है, जीएल का पिक रहेगा, इसको जीएल में ही लेकर के चलना, स्मॉल लीग में रिकमेंड नहीं करूँगा इसको, ठीक है। बाकी उदय और ये हाँ उदयदुर रहमान है, इनको भी जीएल वगैरह में ही पिक करना, कभी-कभी बॉलिंग करते हैं, स्मॉल लीग में इनको नहीं लेना, ठीक है। बाकी नीचे के प्लेयर दोस्तों कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर यहाँ से स्टोमन वगैरह खेलते हैं, एन इस्लाम खेलते हैं तो इनको देख लेना, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में बी हसन, जैन ईशान, वकास अनवर, फारूक अहमद हैं। तो ये दोस्तों प्लेयर मेरी टीम में रहेंगे, चार प्लेयर्स तो बिल्कुल टीम में लेकर के चलूँगा। नीचे से दोस्तों सैदुर रहमान है, जीएल में लेकर के चलो, स्मॉल लीग में भी as a team as a trump player इनको ले सकते हो, क्योंकि इनको विकेट्स मिल जाते हैं यार, कभी-कभी काफ़ी अच्छा विकेट लेकर के जाते हैं, तो इनको देख लेना, ठीक है, लेना रहेगा तो। एम अल महमूद हैं, कैप्टन है टीम के, और इनको दोस्तों कभी भी बैटिंग बॉलिंग मिल सकता है, ठीक है। तो जीएल के लिए एकदम ट्रम्प रहेंगे ये प्लेयर, बिल्कुल ट्राई करके चलिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, जीएल वगैरह में। स्मॉल लीग में तो दोस्तों आप रिस्क लेना चाहो तो रिस्क लेकर के चल सकते हो। मैं बॉलिंग सेक्शन की तरफ आता हूँ और यहाँ से दोस्तों ए अल महमूद है, अब्दुल सामद है, ये दो प्लेयर्स तो लेकर के जाऊँगा ही जाऊँगा। असद ईशान को देख लेना, लेना रहेगा तो ले लेना, वरना ड्रॉप भी कर सकते हो, कभी भी बॉलिंग कर सकते हैं, लेकिन ये प्लेयर अच्छे बॉलर हैं, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं ए उल्लाह को अपनी टीम में लेकर के जा रहा हूँ।
तो दोस्तों ए उल्ला मेरी टीम में रहने वाले हैं यहाँ से। और एक प्लेयर मुझे चाहिए, दो प्लेयर और मुझे चाहिए यहाँ से, तो मैं असद ईशान को सोच रहा हूँ, ठीक है। या फिर दोस्तों मैं इधर से सैदुर रहमान को अपनी टीम में बैक कर सकता हूँ और असद ईशान को ये कर सकता हूँ, ठीक है। अगर आप इनमें से किस कोई भी चेंजेस करना चाहो तो ये असद ईशान को ड्रॉप करके एम अल महमूद को भी अपनी टीम में ले सकते हो, या फिर यहाँ से किसी प्लेयर को, ठीक है, उदैदुर रहमान जैसे प्लेयर्स को भी ट्राई कर सकते हो चाहो तो। बाकी दोस्तों ये मेरी इस मैच की डेमो टीम है। और यहाँ पे दोस्तों मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ तो बिलाल हसन को कैप्टन कर रहा हूँ और वाइस कैप्टन दोस्तों अभी के लिए ए अल ममून को अपनी टीम में वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ। जैन ईशान भी एक अच्छे ऑप्शन है वाइस कैप्टनसी के यहाँ पे, और अब्दुल सामद भी अच्छे ऑप्शन है, फारूक अहमद भी अच्छे ऑप्शन है। तो इनमें ही कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करना। Final team final captain vice captain के लिए दोस्तों आपको ज्वाइन करना पड़ेगा टेलीग्राम चैनल को। एक बजे आपको फाइनल टीम वहाँ पे दे दूंगा लाइनअप के बाद, ठीक है। तो एक बजे टेलीग्राम पे फाइनल टीम मिलेगी इसकी, तो आप लोग टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.